बनारस ये एक ऐसा शहर है जो किसे भी पर्चे का मोहताज नहीं इस शहर का एहसास ही दूसरी लोग में ले जाता है इस शहर में अध्यात्म के साथ सिक्षा और चिकिसा जगत के कमाल के संस्थान है जिनमें काशी हिंदू विश्व द्याले और यहां के सरसुंदर लाल चिकिसाले का नाम अग्रणी है यहां की हस्तियां भी एक से बढ़कर एक रही है ऐसी ही एक शक्सियत का नाम है विश्व के जाने माने कैंसर सर्जेंट प्रोफेसर श्री हरिशंकर शुकला स्रीवा को समर्पित व्यक्तित्व या यूं कहें कि चलती फिरती संस्था 89 साल के प्रोफेसर श्री हरिशंकर शुकला एक ऐसा नाम है जो मरीजों की दुख तकलीफ को दूर करने के मिशन में जूटे है डॉक्टर के रूप में करियर की शुरुआती दौर में डॉक्टर शुकला काशी हिंदू विश्व द्याले से जुड़ो पुर्वाचल के एम्स कहे जाने वाले सा सुन्दर लाल्चे के साले से 2006 में रिटार्मेंट के 16 साल बाद भी डॉक्टर हरिशंकर शुकला मरीजों की चिकिस्ता और सेवा पदस्तूर जारी है मरीजों की सेवा में रमें डॉक्टर हरिशंकर काओं बनार से 120 किलो मीटर दूर प्रियाग राज के अखिया में है डॉक्टरी के अलावा डॉक्टर शुकला की रूची खेती में भी है डॉक्टर शुकला मरीजों के सिवा के अलावा उन्हें सरकारी योजनाओं की जानकारी भी देते हैं अपने गाउं में उन्होंने मचली पालन के लिए तालाब बनवाया है जिसमें पांच हजार मचलिया हैं उनके बाग चंदन समेद कई तरह के व्रिक्ष हैं डॉक्टर शुकला मोटे अनाच की जैविक खेती भी करते हैं जो भी मरीज उनके यहां आते हैं वो उसे जैविक खेती से उतपादित फल सब्जियां देते हैं मरीजों को जैविक खेती करने के लिए प्रेद भी किया जाता है डॉक्टर शुकला के साथ 29 साल से रह रहे आनंद बताते हैं कि काउं में जब से डॉक्टर शुकला ने रेगुलर आना शुरू किया है तब से ग्रामेडों ने भी आना जाना शुरू कर दिया है आश्रम जैसा लोग दिया गया है डॉक्टर शुकला की जमीन पर जैविक खेती की जाती है केमिकल मुक्त खेती पर जोड दिया जा रहा है केयर टेकर और सहयोगियों को भी इससे मदद मिलती है इस्थाने ग्रामिरों की बीज भी ये सबजियां लोग पर ये हैं इसने लोग डॉक्टर हरी शंकर शुकला के खेत में पैदा होई सबजियों की डिमांड भी अच्छी है एक रुपए की लोग यहों की पिसाई का शुल्क है सरसो तेल निकालने की मशीन भी लगाई गई है डॉक्टर शुकला अपने खेत की सबजियों के बारे में बताते हैं कि जैविक खेती के साथ इंसान आत्मिल्भर बन सकता है किसानों की महत्तो कांग्षा पर टिपणी में डॉक्टर शुकला ने कहा कि टीवी, फ्रिज और स्मार्टफोन की चाहत में केमिकल का इस्तिमाल कर केमिकल का धड़ले से इस्तिमाल किया जाता है तेकिन जैविक खेती से उप जाई के फसल अच्छी कीमत पर बिके तो दवाओं का खर्च खदम किया जा सकता है और नेचर भी बैलनेस करती पेशे से वकील, डॉक्टर प्रभाकांद और मनोज कुमार्ट शुकला, डॉक्टर हरिशंकर शुकला के यहां निमित रुप से आती रहते हैं जेविक खेती करने वाले डॉक्टर शुकला, कैंसर पीर्थों के लवफ बाकी लोगों को भी केमिकल मुक्त और जेविक खात का इस्तिमाल करने का सुझाओ देते हैं करीब 30 साल से यहां डॉक्टर शुकला की परिसर में सबजियों की खेती और विकरी करने वाली सुनिदा बढ़ाती है कि उनका पूरा जीवन डॉक्टर शुकला की आवास में खेती और सबजियों की विकरी में बीदा है काफि सुखद और अच्छा अन्भा रहा डॉक्टर शुकला के स्टाफ के लिए जिस किचन में खाना बनता है खबर हिंदी की टीम वहां भी पहुँची कंडे और लकड़ी के चूले पे खाना पकाने वाले कीरण बताती है कि वे साथ साल से डॉक्टर शुकला के साथ है हर अबिवार को यहां तमाम स्टाफ के लिए खाना पकाया जाता है वे बताते हैं कि 10-12 साथ से डॉक्टर शुकला के साथ है उन्होंने बताया कि खेदी किसानी के अलावा मरीजों के इलाज में भी मदद करते हैं मरीजों के साथ आत्मी रिष्टा बनता है उन्होंने कहा कि पैसो की तंगी से जूज रहे मरीजों का इलाज के भाव में तड़ अपना नहीं पढ़ता जरूरत मन्द लोगों को फंड की जरूरत पढ़ने पर मुफ्ट एंबूलेंस की सिवा मोहिया कराते हैं सोशल अक्टिविटी में गाउं में कैंप लगाते हैं सो मुआर को बीच्चु में आज भी डॉक्टर शुकला मरीजों को देखने जाते हैं दूर दराज के लोगों को जरूरत पढ़ने पर बनारस बलाते हैं डॉक्टर शुकला अपने जमीन पर बारामासी आम की भी खेती करते हैं वैज्यानिक और प्रक्रतिक तरीकों से मरीजों का इलाज करने के अलावा डॉक्टर शुकला 98 साल के बुजुर की नेमत भी संभाल कर रखते हैं अत्याधुनिक चिकिसा परद्यती से इलाज करने वाले डॉक्टर शुकला अध्याद्म के प्रती भी रुजहान रखते हैं उनके परिसर में बनाई के इमारतों पर इसकी जलक मिलती है डॉक्टर शुकला ने पानी के सुविधा वाले भावन को नर्मदा गैराज, विश्नु टावर और एक अन्य भावन को मुन्ने हाल का नाम दिया है डॉक्टर शुकला चाय में चीनी घोल कर पीना बिल्कुल पसंद नहीं करते डॉक्टर साहब के परिसर में एक बहुत पुराना व्रिक्ष भी दिखाई देता है दॉरलपेडो को सहेजने के मकसद से डॉक्टर शुकला ने अपने परिसर में लाल चंधन भी लगा रखा है परामर्थ के यग्य में खुद के परिश्रम की आहुदी देने वाले लोगों में डॉक्टर सनुच कुमार मौरिया भी शामिल है उन्होंने बताया कि करीब 17 साल से भी डॉक्टर शुकला के मारदर्शन में जरुरत मन लोगों की सेवा में लगे हुए है उन्होंने जैवी खेती के बारे बताया कि जब भी समय मिलता है वे खेतों में श्रमदान करने आते हैं गरीबों को मुफ्त इलाज और फल सबजिया अनाज जैसी मदद भी दी जाती है अरहर दाल और केले की खेती की जा रही है खेती से लोग इसलिए दूर भाग रहे हैं क्योंकि उन्हें रिटर्न कम मिलता है सनुज सेहत मन जीवन के लिए आम लोगों से भी रोज मर्रा के सबजियां उगाने की अप्रील करते हैं केले के साथ साथ बाकी फसलों की खेती के लिए डॉक्टर शुकला की जमीन पर अलग सेगिमेंट बने हुए है क्यारियों की जुताई के बाद कतारों में केले के पौधे देखे जा सकते हैं कर्मभूमी बनारस से 120 किलो मिटर दूर इलाबाद के एक गाउं में मरीजों की सेवा करने में जुटे डॉक्टर हरीशंकर शुकला की लाइफ युवाओं के लिए एक मिसाल है करीबों और मरीजों की सेवा के संकल्प के साथ डॉक्टर शुकला गाउं में बता और डॉक्टर रिटार्मेंट के 22 साल के बाद भी सक्रिये हैं खेती किसाने में शिद्द से जुड़े डॉक्टर शुकला के पास इलाज कराने पहुचे मरीज बताते हैं कि इलाज के लावा डॉक्टर शुकला और ग्यानिक खेती करते हैं जो काफी उस्सा बढ़ाने वाला है। शुकला बताते हैं कि ग्राउन वाटर लेवल बरकरार रखने में मदद मिलती है। इसके साथ ही तलाब के कारण फल सब्जियों बाकी पौधों की सिचाई भी समूचित तरीके से करने में काफी मदद मिलती है। तलाब के साथ साथ मशली पालन भी करते हैं। इसे डॉक्टर घाट का नाम दिया है। तलाब के किनारे सिहत के लिए फाइदे मंद पपीते का पेड़ लगा रखा है। मनोरम वाता वरण में कैंसर जैसी विमारी का इलाज कराने आने वाले मरीजों के चेहरे की सिकन भी कुछ देर के लिए गायव हो जाती है। डॉक्टर शुकला, मु के बीएस के तीसरे साल के पढ़ाई करते समय डॉक्टर शुकला को उनके प्रिंस्पल ने प्रिरित किया कि आर्मी जॉइन कर ले। क्लास के पांच लड़कों ने 1968 में फाइनल येर के दोरान आर्मी जॉइन कर ली। बंगलादेश के साथ युद्द्य के समय भी वेडियो कार्डिफ यूनिवस्टी भेजने के लिए उन्हें प्रोफेसर एनी हून से बात की। सीनियर रजिस्टर बनकर प्रिटेन पोशे डॉक्टर शुकला 12-14 साल तक इंगलेंड में रहे। बाद में बियच्चु में नौकरी मिल गई तो दूसरी जगह जाने का विचार छोड दिया। बियच्चु में नौकरी के बाद इलहाबाद को कर्मभूई बनाने के सवाल पर उन्हें कहा कि 1980 के बाद लगबग हर अविवार को गाउं आकर मरीजों की सेवा करते हैं। सतर से अठारा एकर खेट के स्वामी डॉक्टर शुकला बताते हैं कि पक्का तलाब बनवाने की पीछे उनके पीता की प्रिणा है। कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर और मरीजों को और गईनिक खेती के लिए इंस्पायर करने की विचार पूर उन्हों ने कहा कि 12 ग्लास पानी प्रते दिन पीने से पिशाब और कई विमारियों को दूर भगाया दा सकता है। इससे हाइड्रो थेरपी कहा जाता है। लॉक्टी का जूस पीने का दिलचर्फ से वाकिया शेयर करते हुए डॉक्टर शुकला ने कहा एक महिला मरीज 105 किलो वजन के साथ उनके पास लॉक्टी की जूस का सेवन करने के बाद पांच महिने में इस महिला को वजन 20 से 25 किलो कम हुआ। सबजियों में केमिकल का इस्तिमाल और कैंसर जैसी बीमारियों से बचाओ के बारे में डॉक्टर शुकला कहते हैं कि इस बारे में परयात व्यग्यानिक साक्ष नहीं है ले अबातार सक्री रहने का रास क्या है इस सवाल पर उन्होंने कहा कि लोगों की बुराई करने से बचें निंदा करने पभी लोगे की प्रती निगेटिव सोच डेवलप न करें खुद महाभारत और विदूर्निती का अध्यन करते हैं कैंसर से बचाओ के बारे में उन्होंन माने सुनिये पीड़ी जब हमें काम करना आदत है कि हमें वहा जाना है तो हम उसकी तरफ देखते हैं कि हमारा कपड़ा ठीक है नहीं हाओ और पंचर तो नहीं हो गई तो सब सारा काम करने में निजिट लगती है इनरजी तो अच्छा सोचेंगी तो इनरजी आएगी ही तो निंदक भी अगर आजाए तो उससे प्यार से बात करिये हम महा भारत पढ़ते हैं विदुर्नीच पढ़ते हैं विदुर्नीच में आप पढ़िए विदुर्नीच क्या क्या चीजें लिखी हुई है जो दृस्टास को समझाता है गजब की चीजें हैं तो वही किताब हम कई और पर चुकेयां पढ़ते रहते हैं आवेरलेस एडीचन एज्य कीतिनफ ही एनफ्टास के लिखी और ओनने स्टास और वेरिन्शन अंडति इस लेए समें पताकी फ्यारिविटेटीटْ से हम आसे आसं सिदुद्टीट्ट से अनिफ्ट कर टेय ether स्टास करता हैं और और स्टेज वन में कैंसर पा लिया कहीं का भी हो एक आठ जगह छोड़ के तो हंडेट पर्सेंट तक क्योर होता है और प्राइमरी प्रिवेंशन में होता ही नहीं अब जैसे लेडीज को क्या यंग गर्ड्स को अब वो सर्वाइकल कैंसर के प्रिवेंशन के लिए टीका अविले दोता है तो उससे स्रवाइकल कैंसर कम हो जाएगा और कैंसर बहुत ज्यादा होता है यहां पे 120 ik 110 तेट सो मरीं जाते हैं असी करीभ और कैंसर होते कहां कहां से नहीं आते उन की हालत देखिए वह परिथ्याज होते हैं सोचाइटी में लोग बात नहीं करते हैं जबकि रो डॉक्टर शुकला के खेत में सब्जीयों की खेती और उसकी बिक्री करने वाले सहायकों ने बताया कि बैगन, अमरूद और बाकी सब्जियां बाजार की तोला में कम कीमत के साथ-साथ अच्छी गुरुवत्ता में भी मिलती हैं मरीजों के अरावा आसपास के गाउं के खरिदार भी अच्छी खासी तादात में आते हैं डॉक्टर हरीशंकर शुकला का परिवार भी उनके साथ खड़ा है उनके छोटे भाई केर शुकला बताते हैं कि उन्होंने एक छोटा सा फलो का बाग भी लगाया है घर के पीछे की जमीन पर हाईब्रिड आम, आउला, अमरोज और जामुन जैसे फल लगाये हैं बाग के नीबू इतने बड़े आकार के होते हैं कि चार-पांश लोगों के परिवार के लिए एक नीबू ही परियाप्त है एक छोटा ता बाग है यह अपने घर के पीछे का इसमें आम, आउला और जामुन लगा हुआ है और सभी हाईब्रिड हैं बहुत अच्छे हैं यह अपने समय से काफी अधिक मात्रा में फल देते हैं और गैनिक खेती की बारे में डॉक्टर केयर शुकला ने बताया कि इनसानों में बीमारी का प्रमुक कारण फर्टिलाइजर है ऐसे में अब लोगों को जागरुक होने और सरकारी प्रयास किये जाने की जरूरत है आम देनी कम होने का हवारा देते हुए कि अशुकला ने बताया कि मेहनत और निगरानी की अधिक जरूरत होने के करण लोग करनी काटते हैं लेकिन सेहत में जीवन जीने की जाह रखने वाले लोगों के लिए केमिकल मुक्त खेती अपनाने चाहिए आरगनिक खेती तो वो इनसान के सेहत के लिए मानों के सेहत के लिए बहुत अच्छा रहता है फिर ये चोटे मुटे जो रोग होते रहते हैं ये सब बंद हो जाएंगे क्योंकि अभी तो हम लोग जो फटलाइजर खाते हैं जो जो तरह तरह की प्राबलम शरीर में क्रियेट हो रही है क्योंकि इसमें मेहनत पहली चीज मेहनत है दूसरा अरणिंग थोड़ा कम है यही रीजन है कि आरगनिक खेती बहुत मुश्किल से करते हैं लोग क्योंकि बहुत मेहनत है किसी कवी ने क्या खूब का है अगर आपको हसना गाना सीखना है तो फूलों और भौनों से सीखे शाद इसी कसन को चर्दारत करता है डॉक्टर शुकला का बाग डॉक्टर शुकला जैसे सनवेदन शिल बागवान हो तो प्रेम और करुणा से सीचे गए बीज शांदार पौधे बनते हैं यहतिमा भी खुब आशिरवाद देती है इनके बागों में फलों के अलावा गुलाब की किस्मे है मस्कुराते हुए फलों के राजा को देकर आप जीवन का हर तनाव भूर सकते हैं घरों में गुवन्ष को रखने और गौव माता की सेवा करने पर अक्सर लोग कहते कि हमने गाय पाली है चाद इसे डॉक्टर कुमार विश्वाद जैसे कभी हृदय व्यक्ति ने ठीक तरीके से का है कि गौव पालन इनसान नहीं करते बलकि गौव माता हम इनसानों को पालती है डॉक्टर शुकला के परिसर में आने पर एक अलगी दुनिया की अनुहोती होती है परिसर में आधे दर्जन से अधी कायों का पालन होता है सेवक बताते हैं कि दूद दही परियाप मातर में मिल जाता है प्यच्चू से रिटायर्मेंट के बाद इलहाबाद में मरीजों की सेवा में जुटे हरिशंकर शुकला के पास कैंसर प्रेडित बहुत दूर-दूर से इलाज कराने आते हैं डॉक्टर शुकला के मरीजों में उत्तर प्रदेश के अलावार नेपाल, मर्दि प्रदेश, जारखन, बिहार जैसे प्रदेशों के लोग भी शामिल है डॉक्टर सती शुकला, मरीजों के प्रती इस कदर समर्पित हैं, इसका अंदाजा इद बात्ते होता है कि अपने गाउं में सप्ताह के दो दिन चिक्रिसा शीविर का आयूजन करते हैं अंत में बस इतना कि बनारस से इलहाबा तक की पूरी जर्मी खबर हिंदी की टीम के लिए तो यादगार बन ही गई, काफी सिखाने वाले मोमेंट्स में जीने का मौका मिला हमें उमीद है कि आम लोगों की लाइफ में हरी शंकर शुकला की लाइफ जर्नी बेहतरी अनुभाव जोडने का काम करेगी तो आपने देखा कि किस तरीके से हम लोग बनारस से चलते हुए यहाँ आठकरिया गाउं में आये हैं चुकि 120 किलमेटर दूर है वाराणसी से राश्ते में आते हुए कई सारी कठनाईया जैसे ट्राफिक और बहुत सारी चीजे देखने को बली अगर यहाँ आने के बाद मन में एक अजीब तरीकी प्रसनता भी देखी गई अगर हम बात करें तो इस गाउं में यह बोला जा सकता है कि एक डॉक्टर एचे सुकला द्वारा बसा बसाया गाउं है जहां खेती, किसानी, बागवानी और मरीजों के देखरे के साथ ही पश काम कर रहे हैं तो उसको हमेशा आगे बढ़ा है, खबर हिंदी की टीम का वादा है कि हम ऐसे ही और हस्तियों से रूबरू कर आते रहेंगे, इससे बहतर बलकि सकारत्मक जीवन जीने की प्रिणा मिले, देखते रहें खबर हिंदी